दोस्तों, आपकी राशिफल चैनल में आपका हारदेक अभिनंदन है, आपको आज का पंचांग विस्तार से जानने को मिलेगा, इस वीडियो में अब 27 अक्टूबर दोहजार चॉबीस आज का संपून पंचांग आप जानेंगे, इस से पहले हम सभी मिलकर एक बार उन सभी लोगों को शुबकामनाई देते हैं, जिनका आज जनम दिन है, आपको जनम दिन की हारदेक शुबकामनाई भगवान करें, महादेव की कृपा से आपकी जीवन की सारी बाधाओं का जो लोग इस पंचांग को देख रहे हैं, यानि कि आप लोगों की मंगल मै की कामना भगवान श्री गनेश से करती हूँ, चलिए मित्रों इस वीडियो में, हम बात करेंगे आज का पूरा पंचांग के बारे में, आज का पंचांग इस प्रकार है, 27 अक्तूबर 2024 इस दिन सुर्योदे सुबह 6 बज के 25 मिनट पर होगी और सुर्यास्ट शाम के समय में 5 बज कर 58 मिनट तक रहेगा, आईए आज का पूरा पंचांग कुछ हिस प्रकार है, 27 अक्तूबर 2024 पंचांग कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथी के दिन रमा एकाद आज के दिन अभिजीत मुहूर्थ सुबह के 11 बज के 54 मिनट से दोपहर के 12 बज के 35 मिनट तक रहेगा, इस मुहूर्थ में रमा एकादशी की पूजा करना शुब होगा, राहुकाल का समय सानकाल साधे 4 बजे से 06 तक रहेगा, राहुकाल में शुब काम नहीं करना अब जानिये पूरा पंचांग, 27 अक्तूबर 2024 पंचांग, समवत पिंगला विक्रम समवत 2021, मह कारतेक, कृष्ण पाक्ष, तिथी एकादशी, व्रत एकादशी व्रत, दिन रविवार, सूर्योदे सुबह के 6 बज के 25 मिनट, सूर्यास्ट शाम के 5 बज के 58 मिनट, नक्षत मघा दोपहर के 12 बज के 25 मिनट तक फिर पूर्वाफाल गुनी, चंदर राशीत सिंग, स्वामी ग्रे सूर्या, सूर्या राशीत तुला, स्वामी ग्रे शुक्र, करन बव शाम के 6 बज के 21 मिनट तक फिर बालव, योग, ब्रह्म, शुब मुहूर्त एक अभिजीत सुबह क 11 बज के 54 मिनट से दोपहर के 12 बज के 35 मिनट तक, दो विजय मुहूर्त दोपहर के 2 बज के 21 मिनट से दोपहर के 3 बज के 24 मिनट तक, तीन गोधुली मुहूर्त शाम के 6 बज के 20 मिनट से शाम के 7 बज के 23 मिनट तक, चार ब्रहम मुहूर्त चार बज के 5 मिनट एम से सुबह इस दिशा में यात्रा से बचें, दिशाशूर के दिन उस दिशा की यात्रा करने से बचते हैं, यदि आवश्यक है तो एक दिन पहले प्रस्थान निकाल कर फिर उसको लेकर यात्रा करें, अशुब महूर्त, रहुकाल सानकाल साधे चार बजे से शून्य छे तक, क्या करें आज कार्तिक मह की पुन्यदाईनी एकादशी है, पवित्र एकादशी के दिन भगवान सुन्धर वरत करें, श्री कृष्ण उपासना भी की जाती है, जीवन को प्रसन्य में करने के लिए श्री कृष्ण उपासना करें, कृष्ण पून ब्रह्म हैं, वह पालनहार हैं, उनके आशिरवाद के लिए लोग वरत रहेंगे, फलाहार वरत वह विश्नु-पूजा की जाती है, कार्तिक एकादशी व्रत करने से जन जन मांतर के पापनश्ट होते हैं तथा उम्र लंबी होती है, मनोवान छित सफलता की प्राप्ति वा आर्थे कुन्नती के लिए श्री विश्नु सहस्वनाम का पाठ करें, श्री सूक्त का सोला बार पाठ करें, आज अन्न का दा हिंदू पंशांग को वैदिक पंशांग के नाम से जाना जाता है, पंशांग के माध्यम से समय और काल की सटिक गन्ना की जाती है, पंशांग मुख्ये रूप से पाँच अंगों से मिलकर बना होता है, ये पाँच अंग तिथी, नक्षत्र, वार, योग और करन है, यहां ह पंचांग में आपको शुब महूर्त, राहुकाल, सूर्योदे और सूर्यास्त का समय, तिथी, करण, नक्षत्र, सूर्य और चंद्रग्रह की स्थिती, हिंदुमास और पक्षादी की जानकारी देते हैं। भाजित होती हैं। शुकल पक्ष की आखिरी तिथी को पूर्निमा और कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथी अमावस्या कहलाती है। तिथी के नाम प्रतिपदा, द्वितिया, तृतिया, चतुर्थी, पंचमी, शष्ठी, सप्तमी, आश्ठमी, नवमी, दश्मी, एकादशी, द वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, अमावस्या, पूर्निमा। नक्षत्र, आकाश मंदल में एक तारा समू को नक्षत्र कहा जाता है। इसमें 27 नक्षत्र होते हैं और 9 ग्रहों को इन नक्षत्रों का स्वामित्व प्राप्त है। 27 नक्षत्रों के नाम अश्विन न रोहिनी नक्षात, म्रिग्षिरा नक्षात, आर्ग्रा नक्षात, पुनर्वसुल नक्षात, पुश्य नक्षात, आशलेशा नक्षात, मघा नक्षात, पूर्व फाल्गुनी नक्षात, उत्तरा फाल्गुनी नक्षात, हस्त नक्षात, चित्रा नक्षात, स्वाती नक्षा विशाखा नक्षत, अनुराधा नक्षत, जेश्ठा नक्षत, मूल नक्षत, पूर्वा शाडा नक्षत, उत्तरा शाडा नक्षत, श्रवन नक्षत, घनिष्ठा नक्षत, शक्वेशा नक्षत, पूर्वा भाद्रपद नक्षत, उत्तरा भाद्रपद नक्षत, रेवती नक वार, वार का आशे दिन से है। एक सप्ताह में साथ वार होते हैं। ये साथ वार ग्रहों के नाम से रखे गए हैं सोमवार, मन्गलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शन्यवार, रवेवार। योग, नक्षत की भाती योग भी 27 प्रकार के होते हैं। सूर्य चंद्र की विशेश दूरियों की स्थितियों को योग कहा जाता है। दूरियों के आधार पर बनने वाले 27 योगों के नाम विशकुम, प्रीती, आयुश्मान, सौभाग्या, शोभन, अतिगन, सुकर्मा, ध्रिती, शूल, गंड, व्रिधी, ग्रुव, व्याघात, हर्शन, वज्र, सिध्धी, व्यातिपात, वर्यान, परेग, शिव, सिधा, करण, एक तिथी में दो करण होते हैं, एक तिथी के पूरवार्ध में और एक तिथी के उत्तरार्ध में, ऐसे कुल ग्यारा करण होते हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं, बव, बालव, कॉलव, तैतिल, गर, बनिज, विश्टी, शकुनी, चतुश्पाद, नाग और विश्टी करण को भद्रा कहते हैं और भद्रा में शुबकार्य वर्जित माने गए हैं, याद रखें, इमानदारी, आत्म विश्वास, प्रेम, एकाग्रता और धैर्य, इन गुनों की वज़े से सफलता के साथ ही शांती भी मिलती है, जोतिश के सभी अलत्स और ट्रांड का ख्याल रखे धन्यवाद